Hello friends, welcome to Banker Study Hindi special. मैं पीयूष यादव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपकी अपनी फैमिली में और आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपने परिवार का भी ध्यान रख रहे होंगे। तो जैसा कि आपको थंबनेल से भी दिख रहा है कि RRB PO 2022 कैसे निकलेगा, कैसे शुरुआत करें। जी हाँ, ये बिल्कुल एकदम सही टाइम है, बहुत अच्छा टाइम है RRB PO की स्टार्टिंग करने का। चाहे आप में से कोई भी तैयारी करने की सोच रहा है या फिर जो बच्चे पिछले साल कैसे भी थोड़े से मार्जिन से रह गए थे, तो क्या उन्हें बूस्टअप करना चाहिए, इसके ऊपर मैं बात करने वाला हूं। और जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। अब देखो, मैं कोई, अ, पेड प्रमोशन नहीं लेके आता, ना मैं कोई पेड क्लासेस लेके आता हूँ, लेकिन हाँ ये सच है कि जो भी लोग सिलेक्टेड हुए थे उन्होंने मुझे मैसेज किए थे, पर्सनली मैसेज किए थे, and I have counted that कि अगर हम उन बच्चों को काउंट करते ना तो 37 सिलेक्शन हुए थे। बहुत छोटा सा करियर है अभी तक इस चैनल का, केवल पिछले साल से हमने शुरू किया था और केवल गाइडेंस दिया था और क्वांट और हिंदी पे काम किया था, लेकिन इस बार थोड़ा सा और एक्स्ट्रा, अ, एफर्ट डालने की कोशिश करेंगे। 37 सिलेक्शन दिए थे हमने और सब कुछ फ्री है, बिल्कुल फ्री है, हर चीज़ आपके लिए फ्री रहेगी, कोई पेड क्लासेस नहीं होती हमारी, जो भी देते हैं एकदम फ्री देते हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं इस वीडियो को। और अगर अभी तक आपने हमारे TELEGRAM GROUP को ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है वो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। कल से मैं टेलीग्राम पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप क्लिक करिए और सीधा आप जुड़ जाइए टेलीग्राम पे। यहाँ पे आपको डेली रीडिंग की चीज़ें मिल जाएंगी। रीडिंग के लिए वो भी कौन सी रीडिंग, सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है ना, हिंदी, हिंदी की रीडिंग की चीज़ें फिर से शुरू होने वाली हैं इस ग्रुप पे। तो यहाँ पे आप जुड़ जाइए और आने वाले टाइम में यहाँ पे बहुत सारी पीडीएफ भी आपको मिलने वाली हैं जो आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी, इवन मेंस के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी। वो क्वांट से रिलेटेड होंगी, वो REASONING से रिलेटेड होगी। और हाँ, हिंदी की रीडिंग के लिए आप हमारे TELEGRAM GROUP को 100% ज्वाइन कीजिए। कल से इसमें हिंदी की रीडिंग की डेली जो पहले की तरह जो हम लिंक्स डालते थे वो हम फिर से स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए अब शुरू कर लेते हैं कि सबसे पहले देखिए किस तरह से हमको स्टार्ट करना है उसके बारे में ज़रा हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखो कई तरह के बच्चे होंगे, मैं उन्हें थोड़ी सी कैटेगरी के हिसाब से अगर मैं बता दूं कि एक तो वो होंगे जो एकदम से बिगिनर्स हैं, जो इस बार सोच रहे हैं कि उन्हें RRB PO करना चाहिए या नहीं। आप में से बहुत से बच्चे इसलिए भी इसको करने की कोशिश करते हैं, देखो सबको पता है स्टेट गवर्नमेंट के जो एग्जाम्स होते हैं उनका क्या हाल चल रहा है, इवन सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एग्जाम्स होते हैं कब वैकेंसी आती हैं, उनके रिजल्ट इतना लेट होते हैं, लेकिन उस टाइम पर सिर्फ बैंक ऐसा अभी सबसे अच्छा काम कर रहा है कि जो आपको एक साल के अंदर आपको जॉब पे पहुंचा देता है। तो यहाँ पे आपको, अ, जो बिगिनर बच्चे हैं उनके लिए कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने पिछले साल से तैयारी शुरू की होगी और काफ़ी हद तक उन्होंने अपने आप को इम्प्रूव किया होगा, और कुछ ऐसे बच्चे भी होंगे जो पिछले काफ़ी सालों से ट्राई कर रहे हैं लेकिन प्रॉपर गाइडेंस ना होने की वजह से वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत रह जाते हैं। ठीक है, तो जो बिगिनर्स होते हैं उनको मैं सजेस्ट करने वाला हूँ कि आप सबसे पहले जाइए और जो जनवरी के कुछ दिन रह गए ना, यानी कि ये फाइव डेज़ जो है ना, वो आप इस चीज़ पर बिताइए कि आपको आखिर इस RRB PO में आने क्या क्या वाला है, यानी कि आप यहाँ पे सिलेबस चेक करोगे। और सिलेबस चेक करने का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आपने ये उठाया और क्वांट में ये देखना शुरू कर दिया कि भाई इसमें क्वांट में कौन-कौन से चैप्टर आते हैं। I am not talking about the chapters. मैं फिर से क्लियर कर दूं कि यहाँ पे सिलेबस देखने का मतलब है कि अगर आपने क्वांट में ये देखा कि इसमें कौन-कौन से चैप्टर आते हैं तो उस चैप्टर के कोई भी मॉक टेस्ट आप देख लीजिए। बहुत से मॉक टेस्ट, पहला मॉक टेस्ट फ्री में देते हैं, प्रीवियस ईयर के बहुत सारे लोगों ने पेपर आपको अवेलेबल हो जाएंगे यूट्यूब पे, सबने लगभग कराए हुए हैं। तो वहाँ पे आप उन चैप्टर्स को देखो और क्वेश्चंस देखो कि क्वेश्चंस किस तरीके पूछे जा रहे हैं और किस तरह का लेवल पूछा जा रहा है। अगर आप पजल देख रहे हो तो पजल में ये देखो किस टाइप की पजल पूछी जा रही है, उनका जो लेवल है वो क्या है, क्या वो सिंगल वेरिएबल की पजल है, डबल वेरिएबल की पजल है, कितनी पॉसिबिलिटी साथ में चल रही है। इस तरह से आप इन पाँच दिनों में अपना सिलेबस चेक करो। मैं सिलेबस चेक करने के लिए केवल आपको पाँच दिन की मोहलत देता हूँ कि आप इन पाँच दिनों में अपने आप को पूरी तरह तैयार कर लो कि किस तरीके से आपका सिलेबस पूछा जाएगा। Not for the pre, even for the mains, यानी कि प्री भी करना है और मेंस का भी सिलेबस चेक करना है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हो। सबसे बड़ी गलती जो हर बच्चा करता है, जो स्टार्ट करता है या फिर एक दो साल पुराना होता है, जब उसके बाद में समझ में आता है कि भाई प्री से कुछ नहीं होगा, हम शुरू से ही प्री प्लस मेंस को लेके चलेंगे हमेशा ही। ठीक है, तो आपको प्री और मेंस दोनों का सिलेबस आपको चेक करना है। जो भी न्यू बिगनर्स हैं और जो पिछले साल जो लोग रह गए थे या फिर जो पहले से भी तैयारी कर रहे हैं उनको एकदम से सिलेबस क्लियर होगा। तो आप लोग क्या करिए, जो भी नए लोग हैं, सॉरी जो मीडियम या फिर पुराने लोग हैं, वो इन पाँच दिनों में क्या करोगे भाई, आपको जितना भी प्रीवियस ईयर का पेपर मिल रहा है ना, प्रीवियस ईयर का पेपर जहाँ से भी मिल जाए, चाहे वो प्री के क्वेश्चन हो या फिर वो मेंस के क्वेश्चन हो, वो आप लोग एक बार गो थ्रू जरूर करो। आपको यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें ये अवेलेबल हो जाएंगी। ठीक है, तो आप लोग ये ज़रूर करोगे, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। और आप जनवरी का ये जो समय है वो सिर्फ इसी में लगा दो, पाँच दिन बचे हैं, बहुत अच्छे से आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि आप अब कहाँ पर स्टैंड कर रहे हो। ठीक है, और फैब से आप अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर दोगे। तो जो भी बच्चे बिगिनर्स हो उनके लिए खास वीडियो है और काफ़ी सारी बातें यहाँ पे मैं सबको बताने वाला हूँ, तो स्किप मत करना किसी भी हाल में वीडियो को। और यहाँ पे सारी चीज़ें आपको फ्री तो वैसे भी मिलने ही वाली हैं। तो यहाँ पे देखो, हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इस चैनल पे आपको क्या-क्या मिलने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे जो मिलने वाली है वो आपको मिलने वाली है हिंदी, यानी कि आपके लिए एक तरह से रामबाण जो चीज़ है ना, बहुत से बच्चे इंग्लिश को लेके परेशान रहते हैं, तो यहाँ पे आपको हिंदी मिलने वाली है। हिंदी की पहले से एक playlist है जिसमें लगभग 60 प्लस वीडियोस डली हुई हैं।
सिक्सटी प्लस वीडियोस डली हुई हैं उसमें। तो सबसे पहले तो जाके आप वो playlist चेक करो, उस playlist को ख़त्म करो जो भी बिगिनर्स है, और काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने हमारी वीडियोस पहले से देख रखी होंगी। तो आपके लिए एक और खुशखबरी ये है, जी हाँ बिल्कुल सही सोच रहे हो, खुशखबरी आपकी ये है कि डेली क्लासेस तो अवेलेबल कराना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि आप खुद जानते हो वर्क प्रेशर सर ज़रा रहता है। तो खुशखबरी ये है कि आपकी वीक में एटलीस्ट मैं कोशिश करूँगा कि दो क्लासेस आपकी हिंदी की मैं स्टार्ट कर दूं। और देखिए जनवरी अभी चल रहा है, मेंस जब तक होगा तो उसमें सितंबर अक्टूबर के आसपास जाके आपका मेंस होगा, तब तक आपकी इनफ एक और playlist बन जाएगी जो 2022 के लिए चल रही होगी, और 2021 में जो हिंदी कराई है उसकी प्ले playlist आपके पास है ही, और उसमें शायद मैंने छः या सात मॉक टेस्ट भी कराए थे, वो भी आप playlist ज़रूर चेक कर लीजिए। तो एक वीक में कोशिश करेंगे दो क्लासेस को लेने की, और ये आपके लिए बिल्कुल ही खुशखबरी है हिंदी के लिए, ठीक है। और मेंस की जो पज़ल है, मेंस की जो पज़ल है, जो भी लोग नए जुड़ रहे हो चैनल से, एक बार मेरी playlist को जरूर चेक कर लो। मेंस की मैंने वहाँ पे पज़ल कराई हुए हैं, हूबहू RRB PO के एग्जाम में जिस तरह की पज़ल आती है सेम वही लेवल कराया हुआ है, 20-22 पज़ल के आसपास कुछ कराई हुई है। पज़ल नहीं सॉरी DI, यहाँ I am, मैं पज़ल बोल रहा हूँ एक्चुअली में, ये DI मैंने कराई हुई है मेंस की, जो बहुत ही ज़्यादा आपको फ्रूटफुल होने वाली है। तो ये दो चीज़ें हो गई हैं। अब बहुत से बच्चों का क्वेश्चन था कि सर एक बार आप strategy बता दो कि शुरुआत कैसे करें, तो मैंने आपको बता दिया है कि जनवरी की जो आप शुरुआत करोगे वो आपको कैसे करनी है, ठीक है। पाँच दिन है, बिगिनर्स को भी मैंने बता दिया है, जो पहले से कर रहे हैं तैयारी उनको भी मैंने बता दिया, उनके टास्क मैंने बता दिया पाँच दिनों के, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने आप को बूस्टअप करो। अब आने वाले टाइम में बहुत से एग्जाम आपको मिलेंगे, ठीक है। और एक चीज़ जो मैं आपको अभी से बता के चल रहा हूँ कि आप अभी से ये चूज़ मत करना कि आपको हिंदी लेनी है या इंग्लिश लेनी है, ठीक है। अभी से चूज़ मत करना कि हिंदी लेनी है या इंग्लिश लेनी है, दोनों को इक्वल टाइम देना शुरू करो, हिंदी को भी दो इंग्लिश को भी दो, ठीक है। आप थोड़ा सा जिसमें भी कंफर्ट जोन में जाओ। देखो हिंदी की playlist पहले से है और मैं एक्स्ट्रा वीडियोस भी इसमें ऐड ऑन करने वाला हूँ, नई playlist पर आऊँगा 2022 के लिए, तो वहाँ पे एक हफ्ते में दो वीडियो की कोशिश करेंगे। और इंग्लिश को भी मैंने शुरुआत कर दी है, तो आप लोगों ने बहुत से रूल पढ़े हैं मैं जानता हूँ, लेकिन कैसे हम किन चीज़ों को देख के वहाँ इंग्लिश में हमें परफॉर्म करना है, एक्चुअल में ना दिक्कत ये होती है कि हमको ये पत, रूल्स हमें सारे पता होते हैं, हमें काफ़ी सारी चीज़ें पता होती हैं, लेकिन वहाँ पे एग्ज़ाम में कैसे ढूंढनी है वो चीज़ें, कैसे करनी है, वो दिक्कत कर जाता है। तो इंग्लिश का भी मैंने कोशिश किया है कि मैं शुरुआत कर चुका हूँ। सबसे पहले 240 रूल्स की एक सीरीज़ चल रही है, वो मैं पहले कंप्लीट करूँगा, उसके बाद बाकी चीज़ों के ऊपर भी चलेंगे। तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी हद तक हेल्प मिल जाएगी और काफ़ी सारे टीचर्स भी पढ़ा ही रहे हैं। तो हिंदी और इंग्लिश अभी आप चूज़ मत करो कि किस सब्जेक्ट पर जाओगे, दोनों ही सब्जेक्ट पढ़ो। आपको जो समय के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस कराए उस सब्जेक्ट के ऊपर फिर आप एक्स्ट्रा तैयारी करना शुरू करना। स्टार्टिंग में दोनों ही सब्जेक्ट को लेके आपको चलना है। और REASONING और क्वांट में आपको बेसिक से शुरुआत करनी है और जो लोग पुराने हैं वो लगातार मेंस की तैयारी करना शुरू करो। दिन में आप एक दो घंटे जो छोटे वाले टॉपिक्स होते हैं उनको आप दे सकते हो, ठीक है। और उसके अलावा आप सिर्फ मेंस की तैयारी करो और जो भी बिगिनर्स हैं वो बेसिक से तैयारी करते हुए एडवांस लेवल तक आपको जाना है, इनफ टाइम है। और आप अपने लिए एक टारगेट सेट कर दो कि मार्च एंड तक, मार्च एंड तक आप अपने आप को कम्प्लीटली तैयार कर लोगे, रेडी कर लोगे, यानी कि आपके पास है कम्प्लीटली टू मंथ्स। इन दो महीनों में आप अपने सिलेबस को तो एटलीस्ट कंप्लीट कर दोगे, चाहे वो बिगनर हो चाहे वो हमारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं, जो भी है वो इसको कर देंगे कंप्लीट मार्च एंड तक। मैक्सिमम आप, आप जा सकते हैं पंद्रह अप्रैल तक। इसके बाद आपको कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलने वाला है टाइम तक, तो अपने आप को इस टाइमलाइन में बांध लो। उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ मेंस की तैयारी पर ही फोकस करना है। सोच रहे हो कि सर पागल तो नहीं हो गए हो? बिल्कुल भी नहीं, सिर्फ मेंस पे फोकस करो, प्रीलिम्स बहुत ईजिली निकलेगा। और साथ में जीएस को भी अभी से लगातार पढ़ना शुरू करो। डेली बेसिस पे आप लोग करंट अफेयर पढ़ना शुरू करो, एक वीडियो पढ़ा करो केवल, चाहे किसी से भी पढ़ो, लेकिन जीएस को पढ़ना भी शुरू करो। कंप्यूटर को भी आप डेली पंद्रह से बीस मिनट पढ़ सकते हो। काफ़ी मैंने क्वेश्चंस कराए हुए हैं इसके अपने, तो उसके लिए भी आप हमारी वीडियोस को देख सकते हो। बहुत से क्वेश्चन मैंने कराए हुए हैं और बहुत से टीचर भी हैं जो केवल कंप्यूटर को पढ़ा रहे हैं, तो वहाँ से भी आप जाके देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं, अगर आप इस तरह से इसको शुरुआत करोगे तो आप अपने आप को धीरे-धीरे विद the time आप अपने आप को बेटर स्टेट में जानोगे। तो ये मैंने, मैंने सोचा था कि आज आपको साथ शेयर कर देता हूँ। तो एक जो खुशखबरी आपको देनी थी वो यही है कि कल से आपका टेलीग्राम पे, अभी तक अगर नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, आप सभी जुड़ जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लो। हिंदी की रीडिंग की जो आर्टिकल्स जो पहले भेजते थे हम, वही फिर से कंटिन्यू हो जाएंगे हिंदी के आर्टिकल्स, और साथ ही पीडीएफ्स भी आपको मिल जाएंगे काफ़ी सारी समय के साथ। आ, सारी कुछ जुगाड़ कर रहे हैं, तो जितना हो सकेगा हम अपनी साइड से आपको प्रोवाइड कराएंगे। और समय समय पे जो आपको गाइडेंस चाहिए ना वो आप फील फ्री टू कमेंट। अब देखो सबके कमेंट का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन हाँ मैं सबके साथ कमेंट्स में रीड कर लेता हूँ, तो उस हिसाब से फिर मैं वीडियो प्लान कर लिया करूँगा। तो आप लोग कोई टेंशन ना लो, जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप कमेंट्स बॉक्स में छोड़ सकते हो। और साथ ही अपनी तैयारी पे एकदम लग जाओ। Best of luck for this future, और बहुत मज़ा आने वाला है आपको तैयारी में। अपनी पढ़ाई को एंजॉय करना शुरू करो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you all. अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए और हंसते मुस्कुराते हुए हमारी वीडियोस का आनंद लेते रहिए।